हेलो दोस्तो आज मैं जिस मूवी को एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ वो मूवी रियल स्टोरी पर बेस्ड है जिसमें दिखाया गया है कि कैसे एक कपल यंग लड़कियो को किड्नेप करके बड़ी बेहरेमी से उनको टॉचर करते है उम्मीद करता हूँ कि यह एक्स्प्रे पीला पास जाकर उसे लिप्ट के लिए पूचते है वो लड़की पहले तो लिफ्ट लेने से मना करती है लेकिन वो देखती है कार में एक लेड़ी भी है इसलिए वो लिफ्ट के लिए मान जाती है लेकिन उस बेचारी लड़की को क्या मालूम कि ये कपल कितने बेहरे हैं और कितने खतरनाक है फिर वो कपल उस लड़की को किड्नेप करके अपने घर ले जाते है और उसे बहांद देते है जौन अपने सौक के लिए लड़कियों को किटनेप करता है और इन सभी में एवलीन उसका साथ देती है एवलीन पहले से ही साधी सुधा है उसके बच्चे भी है लेकिन वो इन सब को छोड़के जौन के साथ रहती है फिर जौन उस लड़की के कमरे में जाता है और उस करने लगता है उस लड़की की चिकने की आवज एवलीन सुनती है लेकिन वो उसे इग्नोर करती है दूसरे दिन हम उसी कमरे को देखते है जहां काफी सारा खून पड़ा हुआ था यह देखकर हमें पता चलता है कि जौन ने उस लड़की को मार दिया है फिर जौन उस लड लिटर्स के थुरू बाते कर रहे होते हैं जिसमें हर लिटर से एक सेंटेंस लिखा हुआ था वैसे विकी चर्सी लड़की है जिसे नसा और पार्टी करना बहुत पसंद है विकी अपने मॉम और डेट से अलग रहती है लेकिन वो हर हफते अपने मॉम डेट से मिला करती है विकी की मॉम का नाम मेगी है विकी के मॉम डेट की आपस में नहीं बनती है इसलिए वो दोनों भी अलग रहते है मेगी हमेसा विकी को गलत काम करने से मना करती रहती है जिससे विकी को अपनी मॉम पे गुस्सा आता रहता है क्योंकि विकी सिर्फ अपनी मनमानी करना चाहती है फिर रात होने पर विकी किसी को बताय बिना घर की खीरकी से बाहर निकल जाती है वो कहीं पार्टी पे जा रही होती है तभी वहाँ पर वही कपल विकी के पास आ जाते है एवलीन विकी को ड्रिंक के लिए आफर करती है लेकिन विकी मना कर देती है फिर एवलीन के ज़्यादा फोर्स करने पर विकी उनके साथ चलने के लिए मान जाती है फिर वो तीनों घर पर पहुंचते है जहां एवलीन का डॉक विकी पे भोखने लगता है एरिन उसे सांध कराती है फिर घर के अंदर जाने पर सभी ड्रिंक करने लगते है विकी के ड्रिंक में जोन ने बेहोसी की गोलिया मिला दी थी जिससे विकी बेहोस होने लगती है फिर वो दोनों विकी को पकड़ कर उसे बहन देते है विकी की चिल्दाने की आवाज बहर न जाये इसलिए वो विकी के मूँ को बंद कर देते है इस तरफ अगले दिन जब विकी की मौम विकी के कमरे में जाती है तो विकी उसे वहाँ पर नहीं मिलती विकी पहले भी इसी तरह घर से गायब रहती थी इसलिए उसकी मॉम इस बात पे ज़्यादध ध्यान नहीं देती उन्हें लगता है कि हमेशा की तरह विकी वापस आ जाएगी इधर जोन को विकी के बेग में से उसकी डाइरी मिलती है जिससे जोन को विकी के बारे में सब कुछ पता चल जाता है एक ही रात में विकी भी जान जाती है कि जोन एवलीन के साथ ठीक बरताओ नहीं करता वो बस उसका यूज कर रहा है जिसकी मदद से जोन लड़कियों को किड़नप कर पाता है फिर विक्की की हालत काफी खराब होने की वज़ा से वो बिस्तर पर ही टॉयलेट कर देती है जिसके बाद एवलीन उसे नहलाने के लिए ले जाती है बात्रूम में विक्की को एक खिड़की दिखती है जिसे देखकर वो सोचती है कि यहां से भागा जा सकता है इसके बाद एवलीन विक्की से एक लेटर लिखवाती है जिसमें वो लिखवाती है कि उसे कोई मिल गया है जिसे वो प्यार करती है और इसलिए वो घर छुड़कर उसके साथ भाग आई है यह सब इसलिए था ताकि विक्की के पेरेंस उसकी चिंता ना करे और पुलिस वाले भी एक्सन ना ले लेकिन लेटर लिखते वक्त विक्की को टैबल पर रखे हुए लेटर में वहां का एड्रेस दीख जाता है और वो बड़ी चाला किसे कोड में उस लेटर में लिख देती है ताकि जब वो लेटर उसके पैरेंस के पास जाए तो उसका बॉयफ्रेंड जेसन उस कोड को ब्रेक कर सके और उसे बचाने के लिए वहां आ सके फिर एवलीन विक्की को वापस बेड़ पर ले जाने लगती है तब भी विक्की उससे कहती है कि उसे वास्रूम जाना है इसलिए एवलीन उसे वास्रूम ले जाने लगती है लेकिन तभी वहाँ जौन आ जाता है जो एवलीन से कहता है कि वो विकी को वास्रूम ले जाएगा फिर वो विकी के साथ वास्रूम में जाता है और दरवाजा अंदर से लॉक कर देता है इधर एवलीन को इन सबसे जलन हो रही होती है कि अंदर जोन विकी के साथ क्या कर रहा होगा वो गुसे में वास्रूम के बाहर आकर दर्वाजा पीटने लगती है आवाज सुनकर जोन दर्वाजा खोलता है तभी एवलीन उसे कीस करने लगती है तभी मौके का फाइदा उठा कर विकी वहां से भागने की कोशिज करती है लेकिन जैसे ही वो विंडो से बाहन निकलने वाली होती है तभी एविलिन का डॉक विकी पे भौकने लगता है डॉक की आवास सुनकर जोन एविलिन को धक्का दे देता है और देखता है कि वास्रूम में विक्की नहीं है वो तुरंत बहर जाता है लेकिन विक्की बहर भी नहीं थी विक्की वास्रूम के बाट टब में छुपी हुई थी फिर वो वहाँ से निकल कर किचन में जाती है और एक चाकू उठा कर वहां से भगने को सुचती है लेकिन जैसे ही वो दर्वाजे के पास पहुंचती है तभी जॉन वहां आकर उसे पकल लेता है और उसे वापस बेड़ पर बहांद देता है तबी वहाँ विक्की की चिलाने की आवस सुनकर उनका एक पड़ोसी आता है लेकिन एवलीन उसे गाली देकर वहाँ से भगा देती है फिर जोन एवलीन पर काफी घुसा होता है क्योंकि उसकी वज़स से ही विक्की को वहाँ से भगने का मौका मिला था वो एवलीन को दूब विकी के डैड इस लेटर पर बिलिव कर लेते हैं लेकिन विकी की मॉम इस बात को नहीं मान रही थी इस तरफ जोन विकी के साथ जबजस्ति करके उसे टौचर कर रहा होता है तब ही वहाँ एवलीन आ जाती है एवलीन को ये सब बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता विकी भ दोनों के बीच अगर दर्रा लाई जाए तो यहां से निकला जा सकता है वह एवलीन को बताती है कि जोन सिर्फ तुमारा इस्तमाल कर रहा है जिस दिन उसका मतलब निकल गया वो तुम भी बड़ी बेहरेमी से मार डालेगा अब एवलीन विकी की बातों पर सूचने लगती है वो जोन से कहती है कि अगर तुम उससे प्यार करते हो तो अभी विकी को मार डालो लेकिन जोन ऐसा करने से मना करता है क्योंकि उसकी तो कुछ और ही प्लानिंग थी वो तो दोनों के साथ रोमांस करना चाता था वो एवलीन से कहता है कि वो विकी को एक दो दिन में मार ड ये लेकिन वह बैट सिट चेंज करने के लिए क्योंकि उसने बेट को घंदा कर दिया था और अगर उसे इस बात पर यहिन नहीं है तो वह वोसिन मसीम में जाकर देख सकती है ये सुनकर एवलिन वासिट में देखती एजिसमें उसे गंदी सीट मिलती है और इससे एवलीन को जोन की बातों पर यकीन हो जाता है और इस तरह जोन एवलीन को अपनी बातों में फसा लेता है फिर वो दोनों विकी के पास जाकर उसे टौचा करने लगते है अगले दिन जोन जंगल में जाता है और वहाँ विकी को दफनाने क करके वहां का एड्रेस निकाल लेता है फिर वो सभी पुलिस टेसन जाते है लेकिन पुलिस उनकी मदद करने के लिए इंकार कर देती है क्योंकि उन्हें उनकी बात भरोसा नहीं था अब सब खुद ही विकी को डुणने के लिए उस जगह पर जाते है इधर जॉन देखता है कि एवलिन के डॉग ने जमिन को गंदा कर दिया है जिससे वो काफी गुस्सा हो जाता है वो डॉग को बाहर जाने के लिए कहता है लेकिन जब वो डॉग बाहर नहीं जाता तो जॉन उसे ला क्योंकि इसके बाद जोन उसके टुकड़े करने वाला है इधर वो सब विकी को ढूंडते हुए इस एड्रस तका पहुंचते है तभी जोन की घर पर कोई नौक करता है जोन दर्वाजा खोलने जाता है एवरिन विकी का मुँ अपने हाथों से बंद कर देती है ताकि उसकी आ आवाज लगाती है लेकिन बेचारी विकी यहां पर कुछ भी नहीं कर सकती थी विकी तंग आकर एवलीन से उसे माँ डालने के लिए कहती है लेकिन एवलीन भी एक मधर थी और वो अपने बच्चों के लिए कुछ भी नहीं कर पाई थी जब वो विकी की मौम की चिल्लानी की आवाज सुनती है तो उसके अंदर की एक माँ जाग जाती है वो बहुत इमोशनल हो जाती है तब उसे पता चलता है कि वो कितना बुरा काम कर रही है अब ये सब देखकर जोन विकी को मानने के लिए आता है तब पीचे से जोन को एक चाकू गुसा देती है वो कई बार चाकू से जोन पर वार करती है विकी अपनी जान बचा कर वास्टूम की विंडो से बहर चली जाती है विकी आज़ाद होकर यहां से भागती है तब प्रवी उसके सामने एवलीन आती है लेकिन एवलीन उसे कुछ भी नहीं करती विकी की मौम भी यहां से जा रही होती है लेकिन वो कार के सिसे में उसे देखकर रुख जाती है और दोड़ते हुए अपने बीटी के पास आकर उसे गले लगा लेती है और इसी के साथ ये सची गटना पर आधरित मूवी यहीं पर एंड हो जाती है